Hi friends, welcome to the desk, Deva English Spoken Class. Friends, how are you? Well, now? Friends, today I am going to teach you about the sentences, कुछ, ऐसे sentences, जिसमें, जिसमें, आइसे वर्ट्स का इस्तमाल होता है, ऐसे वर्ट्स का इस्तमाल क्यों होता है, और किस तरह के sentences में होता है, और किन स्थितियों में हम ऐसे sentences का इस्तमाल और वर्ट्स का इस्तमाल करते हैं, आज वो हम सिखेंगे. ठीक है friends, तो let's start the class of the day. Friends, you can see on the board, मैंने सारी चीज़ें लिख कर रखी है, यही तो, वही तो, यही बात तो, वही बात तो, ऐसे हिंदी शब्दों के लिए हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? और ऐसे शब्दों का इस्तमाल हम किस तरह से sentence में करते हैं? ठीक है friends, तो यही तो, वही तो, यही बात तो, मिस, हम बोलते हैं ने किसे को, अरे यही बात तो मैं कह रहा था, वही बात तो मैं बता रहा था, इस तरह से हम बोलते हैं तो उसका इंग्रिश होता है that's what अब that's what हम बाद में एक्के करके sentences के द्वारा समझते जाएंगे ठीक है friends अब दूसरा है यही तो वही तो इसी जगह तो उसी जगह तो अब यहाँ पर दखो यही तो वही तो यही बात तो वही बात तो ऐसी बात हैं लेकिन यह जो है यह talking about issue means किसी भी issue के बारे में बात की जा रही है वहाँ पर तो that's what होता है ठीक है और जब हमें हाँ पर ऐसा बोलेंगे यही तो means यही तो वही तो यही इसी जगह तो उसी जगह तो तो आपर that's where मतलब we are talking about the place मतलब हम किसी जगह की बारे में बात कर रहे है तो आपर इस तरह से होगा और इसका एंगलिश होगा that's where अभी तिसरा है इसी लिए तो तभी तो means a reason we are talking about the reason इसमें अगर इस तरह का words इस्तेमाल हो तो समझ लो कि हम किसी reason के बारे में बात कर रहे हैं कोई reason दे रहे हैं कि that's why that's why मतलब तभी तो या इसी लिए तो उसी को तो उसी को तो मतलब ये living things के लिए बात होती है कि किसी हम खास particular चीज़ के बारे में आदमी के बारे में बात कर रहे हैं, तो हम बोलते हैं, उसी को तो, उसी को तो मैंने देखा था, ऐसा बोलते हैं नो, उसी को तो मैंने देखा था, तो उसमें हम living things की बात करेंगे, अगर non living things की बात करेंगे, उसी को तो, तो that's which बोलेंगे, और living things की बात कर रहे हैं हम, उसी को तो, तो that's who, या that हों बोलेंगे ठीक है friends, अभी उसी समय तो या तभी तो यह वी आर टौकिंग बाउट टाइम जब हम time किसी टाइंग के बाड़ में किसी पर्टीकुलर टाइम के बारे में बात कर रहे होते हैं तब इस तरह के हम वट्सकार तरह से, means we are talking about a way of doing something, मतलब हम लोग कुछ करने की किसी तरीके के बारे में जब बात कर रहे होते हैं, तब या पर हम that's how बोलते हैं, कि इसी तरह तो, इसी तरह से तो, okay friends, अभी हम उपर से शुरू करेंगे, एक एक sentence बनाते हुए, और one by one sentence बनाते हुए इसको हम समझते जाए ठीके friends, तो पहला है that's what, मतलब यही तो, वही तो, यही बात तो, या वही बात तो, मतलब अगर हम बोलेंगे, वही बात तो मैं कह रहा था, या यही तो मैं कह रहा था, या हम बोल सकते हैं, वही तो मैं कह रहा था, तो that's what I was saying, okay friends, कि यही बात तो तुम उसे समझा रहे थ बोलते हैं न कि यही बात तो तुम उसे समझा रहे थे कि that's what you are making him understand ठीक है friends अभी दूसरा है यही तो वही तो इसी जगह तो उसी जगह तो means we are talking about the place means जगह की बात कर रहे हैं इसी हम that's where बोलते हैं कि वही तो मैंने उसे देखा था या उसी जगह तो मैंने उसे देखा था तो that's where I saw him राम उसी जगह तो खड़ा था means राम वही पर तो खड़ा था तो that's where राम वाज स्टेंडिंग अभी हम तिसरा लेते हैं इसी लिए तो और तभी तो means that's why we are talking about some reasons किसी भी चीज के लिए कोई reason दे रहा है तो हम उसमें that's why बोलते हैं ठीके friends तो इसको हम इस तरह की sentences समझ सकते हैं कि इसी लिए तो इसी लिए तो मैंने उसे डाटा था तभी तो मैंने उसे डाटा था that's why I had scolded him okay friends अभी उसके बाद है कि उसी को तो means we are talking about the living things तो इसमें हम ऐसा sentence सकते हैं कि उसी को तो मैंने पीटा था उसी को तो मैंने पीटा था that's who I had beaten या that's whom I had beaten okay friends अभी उसी समय तो तभी तो means we are talking about the time उसी समय तो मैंने तुम्हें कॉल किया था that's when I had called you okay friends उसी को मतलब we are talking about non-living things कि उसी को तो मैंने पेचा था या वही तो मैंने पेचा था तो that's which I sold ठीके friends अभी या इसी तरह तो या इसी तरह से means that's how we are talking about way of doing something मतलब मैंने इसी तरह से तो अंग्रेजी सिखी मैंने इसी तरह से तो अंग्रेजी सिखी means that's how I learnt English उसने इसी तरह से तो बात की that's how he spoke okay friends तो इमीद करता हो कि आज का क्लास आपको अच्छा लगा होगा और आपको अच्छी तरह से समझ में आ चुका होगा कि इस तरह के words को हम किस तरह से इस्तमाल करते हैं sentences में okay friends तो आप तक हमारा वीडियो देखने के लिए thanks thanks a lot and धन्यवाद